Hello guys, welcome back on my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और हम भी बहुत अच्छे से हैं। तो अभी भी हम दिल्ली में हैं, अपने दीदी के घर। आप लोग को पता ही है, दीदी जीजू के घर। तो अभी सुबह का टाइम है और यहाँ पे आया है हमारे लिए नाश्ता। तो आप लोग को पता चल गया है नाश्ते में यहाँ पे है पास्ता। तो सुबह का टाइम था, सभी लोग ब्रेकफास्ट कर रहे थे, तो हमने कहा चले आप लोग के साथ हम भी शेयर कर लेते हैं अपना नाश्ता। तो ये देखिए, आज दीदी ने बनाया है पास्ता और जीजू ऑफिस जा चुके हैं। बाकी बच्चों को जो भी अपना कोचिंग वगैरह है वो भी चले गए हैं, छोटा बेटा बड़ा बेटा दोनों। और बस मैं, मम्मा और मेरे बच्चे, हम लोग और दीदी, हम लोग बैठ के यहाँ पे नाश्ता कर रहे थे। तो आ जाएं आप लोग भी जिनको हमारे साथ ब्रेकफास्ट करना है, आ जाएं फटाफट से, जिनको भी पास्ता पसंद है। सो गाइज़, अभी यहाँ पे मैं आप लोग को मिल रही हूँ बहुत देर के बाद। पता है आप लोग को मैं आपको अभी कब मिल रही हूँ? मैं आप लोग को मिली थी सुबह, ठीक है, नाश्ते के टाइम पे, और अभी मैं आपको मिल रही हूँ जब मेरे जीजू ऑफिस से आए हैं, ठीक है। I mean ये साढ़े सात बजे की क्लिप है, शाम के साढ़े सात बजे की, ठीक है। तो आज मैंने दीदी को मतलब मेरी फरमाइश में लेकर आए हैं जीजू, क्योंकि मैंने उनसे कहा था मुझे यहाँ की चाट और क्या बोलते हैं उसको, भल्ला पापड़ी बोलते हैं, क्या बोलते हैं पता नहीं, मुझे याद नहीं आ रहा है, चाट दही दही पापड़ी शायद ऐसा कुछ बोलते हैं। तो जब मैं मतलब दीदी के यहाँ बहुत पहले एक बार आई थी जब मेरी शादी नहीं हुई थी, तब मैंने दही भल्ले खाए थे। हाँ शायद ये दही भल्ले, देखो ऐसे याद आ गया मुझे। तो मुझे इतने टेस्टी लगे थे और रह रह के मुझे इतना कभी-कभी खाने का मन करता है दही भल्ले। तो मैंने वही बोला, मैंने कहा दीदी आज जीजू आए तो उनसे दही भल्ले मंगवा लीजिएगा। तो फिर जब ऑफिस से जीजू आए तो ये देखिए इसमें चाट है मेरे ख्याल से, ये ये गर्मा गर्म चाट है और ये जो है ठंडी ठंडी ये है दही भल्ले, और बहुत टेस्टी थे, बहुत टेस्टी थे, बहुत ज़्यादा, मतलब मैं बता नहीं सकती आपको। जब आप खुद इसको खाएंगे ना तो आप तभी समझेंगे कि कितने टेस्टी हैं। अच्छा, दिल्ली में भी चाट मुझे अच्छे लगे, ठीक है। तो मैंने ऐसे लेयर बना दी थी, ऊपर जो आप देख रहे हो ऊपर वाली लाइन है जो, उसमें है चाट, चाट पापड़ी और नीचे दही भल्ले, ठंडे ठंडे इतने टेस्टी गाइस मत पूछो, मतलब ये टेस्ट तो मैं कभी भूल ही नहीं सकती, बहुत स्वादिष्ट थे। और मार्केट से हैं तो मतलब ऐसा लग रहा था बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले नहीं थे, ठीक है। आप ये मत सोचना कि मार्केट के हैं तो बहुत तीखे होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत ही अच्छे से बनवा के लेके आए हैं। यहाँ पे मेरे जीजू तो मुझे दो दोने मिल चुके हैं। ये देखिए यहाँ पे मैं पहले खा रही थी, मतलब मैं दोनों से बराबर स्पून खा रही थी, ठीक है। एक ये स्पून फिर एक वो स्पून। तो ये चाट पापड़ी है, ठीक है, और दूसरी ये चाट पापड़ी था, वो दही भल्ले था। तो मुझ, मुझे भी इतनी ज़्यादा कन्फ्यूज़न है कि मैं क्या बताऊँ। एक्चुअली मैं दो चीज़ें एक साथ खा रही हूँ ना बहुत। और इसके बाद अभी हमको डिनर भी करना है, तो अभी साढ़े सात ही बजे हैं, देखते हैं नौ बजे तक का डिनर करेंगे। अच्छा आज एक चीज़ और है, ठीक है, आज मुझे जाना है जयपुर। मेरी गाड़ी वही साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास की है, रात की साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास की गाड़ी है, ठीक है। तो अभी हमको निकलना भी है बैक टू होम। अब हमारा बस, अब आपको अभी तक इतने टाइम से आपने, मैं यही कह रही थी बहुत स्वादिष्ट है ये, वैसे तो मैंने पहले भी बोल दिया। अच्छा पहले आप यहाँ पे ये देख लो, फिर बताती हूँ मैं आपको। तो अभी यहाँ पे थोड़ी देर हुआ था कि हमने वो सब चाट वगैरह खाई, और उसके बाद मेरी दीदी के जो बड़े बेटे ना, वो लेके आए थे कप केक और साथ में डोनेट वगैरह लेके आए थे, तो वो भी आप लोग देख लीजिए। ये कप केक भी बहुत टेस्टी है, ये मेरे बच्चों को बहुत पसंद आया, ठीक है। और मुझे डोनेट पसंद आया था, देखिए डोनेट वगैरह लेके आए थे। तो आज का मतलब इस जब से आप देख रहे हो व्लॉग स्टार्ट हुआ तब से खाना पीना ही चल रहा है ना। और यहाँ पे मेरे जीजू से मिल लीजिए, क्योंकि मैंने अभी तक जीजू से भी नहीं मिलवाया आपको। ऑफिस से आए हुए थे और मैं इनसे पूछ रही थी कैसे हैं क्या है, तो वही बता रहे थे हमारे जीजू हालचाल अपने, ठीक है। तो ये मेरे जीजू हैं, तो मैं उनसे कह रही थी बहुत अंधेरा हो रहा है, थोड़ा सा लाइट जला दीजिए, तो उन्होंने लाइट जला दी। वो खुद को, उनको भी लग रहा था कि कुछ अंधेरा हो रहा है क्या। तो यहाँ पे देखिए हमारे जीजू हैं और अभी वो भी इंजॉय कर रहे हैं पापड़ी, चाट पापड़ी वगैरह। तो देखिए, ठीक है। तो मैं सोच रही थी कि आप लोग यही बोलेंगे कि इतने, इतना व्लॉग तो मेरा चला ही गया, इससे पिछले साल भी आई थी मैंने तब भी नहीं मिलवाया था। तो मैंने सोचा कि नहीं इस बार तो मैं आप लोग को अपने जीजू से मिलवा दूँ। मेरे जीजू हैं बहुत डिसेंट है, बहुत अच्छे हैं, बहुत समझदार हैं। तो अभी यहाँ पे मैं आके बैठ चुकी हूँ बस में, ठीक है। साढ़े दस ग्यारह बजे का टाइम था रात का। तो जिस अभी जस्ट जीजू ने मुझको और मेरे दीदी के बड़े बेटे हैं ना उनको और हम लोग मेरे बच्चों को, हम लोग सबको बस में बैठा दिया। ये देखिए यशु, यशु नाम है, वैसे वरुण नाम है, ठीक है। तो ये हमको छोड़ने के लिए जा रहे हैं। जाहिर सी बात है कि दस, साढ़े दस बजे ग्यारह बजे के आसपास जब मैं बैठी हूँ तो आ, मैं वैसे कह रही थी कि मैं अकेले चली जाऊँगी, लेकिन दीदी के बेटा माना नहीं, बोला नहीं मैं आपको छोड़ने चलूँगा। तो मैंने कहा भाई ठीक है, अच्छी बात है, चलो। तो वो मेरे साथ जा रहे हैं। और एक चीज़ और भी है कि ना आ, ये दिल आपको पता है दिल्ली से जयपुर का ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, पाँच छः घंटे का डिस्टेंस है, ठीक है। और फिर ये वॉल्वो है तो ये हमको और भी जल्दी पहुंचा देगी। आप ये मानो कि ये ग्यारह बजे की गाड़ी थी, ठीक है, तो अभी ये तीन चार घंटे में पहुंचा देगी, तो ये हमको रात में ही पहुंचाएगी। तो फिर वहाँ से मुझे अपना बस स्टैंड उतरना, बस स्टैंड से घर मेरा काफ़ी दूर है, ठीक है। तो वहाँ से ऑटो में अकेले दो ढाई तीन बजे के आसपास तो फिर कैसे हो पाता। वही सब मतलब गणित लगाई मेरे दीदी के बेटे ने, ये सारी चीज़ सोचा, बोला कि नहीं मैं छोड़ने जाऊँगा। तो मैंने कहा ठीक है। तो यहाँ पे जब मैं घर से निकली ना, जब आप लोगों ने देखा था वो चाट पापड़ी वगैरह डोनट वगैरह खाया, और उसके बाद फिर काफ़ी देर के बाद बातचीत करी, और ये देखो हाईवे है, ठीक है। तो मैंने कहा थोड़ा सा शूट कर लेते हैं, आप लोग को दिखा देते हैं। तो वहाँ से फिर क्या हुआ कि डिनर वगैरह किया, और डिनर करके ही बस तुरंत हम रेडी हुए और आके बस में बैठ गए हैं, ठीक है। तो बाकी मैं घर से निकली ना तो मैंने वो सब कुछ भी शूट नहीं किया, क्योंकि माहौल अलग ही लेवल का हो गया था, इतना ज़्यादा इमोशनल हो गया था। मैं भी बहुत इमोशनल थी, बहुत ज़्यादा। अब आप लोग भी समझ सकते हो, इतने मतलब टाइम से मैं मम्मा के साथ में थी, ठीक है। ऑलमोस्ट मुझे एक मंथ तो हो गया, ठीक है। यहाँ मैं बाहर आपको सभी पूरी बस का नज़ारा दिखा रही थी कि देखो सभी लोग सो रहे हैं, ठीक है। और अंदर पर्दे में मतलब कर्टन लगे लगे रहता है तो कोई सो रहा है, कोई जाग रहा है, क्या ही पता कोई क्या कर रहा है। लेकिन मैं तो यहाँ शूट कर रही थी आप लोगों के लिए और आप लोगों से खूब बात कर रही थी, ठीक है। अच्छा आप आप ना ज़रा सा भी व्लॉग स्किप मत करना, ठीक है। पूरा व्लॉग देखना, मैं दिखाने वाली हूँ आपको मैं कितने टाइम घर पहुँची, क्या है सारी चीज़ें, ठीक है। और अभी तक मैंने आपसे बोला भी नहीं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लेना, ठीक है। शेयर करना आज के इस ब्लॉग को। अच्छा अभी क्या है कि बच्चों ने खाया पिया, और वो होता ना एक बोला जाता है खाया पिया लुढ़काया, तो बच्चों ने खा पी लिया, आप लोगों ने देखा ही था केशव खा रहे थे। और ये सब मेरे जीजू ने पैकेट्स वगैरह चिप्स वगैरह होता है ना, ये सब बांध दिया था, जो कि हम डिनर करके आए थे। और फिर भी मेरे जीजू ने ये सब हमको दे दिया है रास्ते के लिए। हालांकि सोना ही था, लेकिन फिर भी उन्होंने सब बांध दिया है। और अभी मुझे ना ये पीनट खाने का मन कर रहा था, तो मैंने कहा ये खाते हैं। और यहाँ पे ये देखिए केक वगैरह है, और अभी इसमें से दो चार चिप्स तो बच्चों ने खा ही लिया है, ये केक वगैरह खा लिया था, ठीक है। और कोल्ड, ये कोल्ड ड्रिंक नहीं है, सॉरी, ये जूस है, ये आप लोग देख लीजिए, ठीक है, ये जूस है, ये देखिए। तो ये जूस वगैरह बच्चों ने पी लिया है और इतना तो बच गया, अब ये हमारे साथ घर जाने वाला है, ठीक है। बस मैं इसमें से क्या खाऊंगी, मैं ये पीनट वाला, पीनट है ना, बस यही खाने वाली हूँ। बाकी बच्चों को देख लीजिए, बच्चे भी सो गए हैं, ये देखिए। और यहाँ पे ये लोग सो रहे हैं।
और बस मैं ही जागी थी और मुझे नींद नहीं आ रही थी। और हुआ ये था ना कि जब मैं घर पर थी आज मतलब तो सुबह के टाइम पे तो फिर मैं ना सोई थी आराम से, काफ़ी सोई थी दोपहर में, क्योंकि मुझे पता था कि आज मुझे रात में सफ़र करना है। और मेरे साथ क्या होता है ना कि अगर मैं दिन में सो जाऊँ तो मुझे रात में फिर नींद मुश्किल से आती है, ठीक है, इसीलिए मेरा जल्दी से सोना हो नहीं पाता और मैं जानबूझ के दिन में सोती भी नहीं हूँ, ठीक है। और आज मैं सो गई थी क्योंकि मुझे पता था कि मुझे सफ़र करना है और मुझे थोड़ा सा जागना पड़ेगा। और बस यही है। और अभी मैं थोड़ा सा रील्स वगैरह देख रही थी और मैं बना भी रही थी रील्स, ठीक है। मैंने बहुत रील्स बनाई है, आगे मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगी आप लोग के साथ। तो यहाँ पे ये देखो, बस मैं सोने के चक्कर में हूँ कि अब मैं सोच रही हूँ रील्स वगैरह भी सब बना ली है और काफ़ी देर से जगी हूँ मैं, जब से आई हूँ मैं ऐसे ही बैठी हुई हूँ, बिल्कुल भी लेटी नहीं हूँ। और पहले मैंने वो पीनट वगैरह खाया, एक जूस वगैरह पिया और उससे तो मैं और भी ज़्यादा एक्टिव हो गई। मैंने बोला कि अब तो मुझे नींद नहीं आ रही, मैं क्या करूँ। रील्स वगैरह भी बना ली और वीडियो में थोड़ा काम था वो भी कर लिया, ठीक है। बाकी अभी क्या करूँ सोचा तो चलो अभी सोने की तैयारी करते हैं और क्या कर सकते हैं। देखिए रात कितनी ज़्यादा हो रही है, ठीक है। बच्चे सो रहे हैं और यशु ने उस तरफ कर लिया है अपना फेस, बोला कि मैं उसी तरफ बैठूंगा लेटूंगा जो भी है। और यहाँ पे मैं अपना नींद सोच रही हूँ सो जाऊँ क्योंकि अभी तो बस सोना ही है, ठीक है। और देखते हैं कभी उतरते हैं, ठीक है। तो चलो ट्राई करें सोने का। और बस यहाँ पे सोच रही थी कि मम्मी को बहुत याद आ रही, मुझे मम्मी की बार बार याद आ रही है, रह रह के याद आ रही है, लेट रही हूँ तो याद आ रही है। और अभी जब आते टाइम पे माहौल अलग ही लेवल का हो गया था, बताया मैंने आप लोग को, तो उस टाइम पे मैंने कुछ भी शूट नहीं किया। मम्मी भी रो रही थी, मैं भी रो रही थी, बड़ी वाली दीदी भी रो रही थी, ठीक है। तो ये बहुत रोना धोना हो रहा था, तो मैंने बोला कि नहीं ऐसे में क्या शूट करना है ना, कौन कैमरा पकड़ेगा, क्या है ये सब चीज़ें, तो नहीं शूट किया। फिर वही अभी लेट रही हूँ तो लग रहा है मम्मी की याद आ रही, मतलब एक होती ना अंदर से, मतलब याद आ रही याद आ रही, ऐसा होता है। इतने टाइम से मम्मी के साथ थी, तो बस यही है, बहुत याद आ रही मम्मा की, बहुत ज़्यादा। एक महीने तो साथ थे, क्या करूँ, घर भी जाना है वापस अपने। तो अभी यहाँ पे ट्राई करा जाए सोने का, ठीक है। <laughs> सोने को ट्राई करती हूँ, देखती हूँ नींद आती है कि नहीं आती है। और जैसे ही मेरी आँख बंद हो रही है ना, बस मम्मी का फेस याद आ रहा है सामने। ऐसे तो मैं मोबाइल पकड़ रही हूँ, ठीक है, तो मोबाइल पकड़ रही हूँ तो रील्स वगैरह देख रही हूँ, तो थोड़ी याद कम हो रही है। लेकिन जैसे ही मोबाइल को साइड में रख के आँख बंद कर रही हूँ तो मुझे मेरी मम्मी का जो फेस है ना वो सामने आ रहा है। और अभी तो स्पेशली जब आते वक्त रो रही थी मम्मी, तो वो तो मुझे और भी ज़्यादा याद आ रहा है। ये बात सच है, पता है, जब हम घर जाते हैं ना, मायके जाते हैं ना, तब बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, बहुत ज़्यादा। वही चीज़ बिल्कुल विपरीत हो जाती है जब हम वापस आते हैं। हर एक इंसान से मतलब अलग हो जाना, ठीक है, मम्मी से, फिर भाई बहनों से, ये सब चीज़ें हैं यार। मतलब सोच के ऐसा लगता है कि क्या है ये चीज़ें, क्यों ये सब है, मतलब ये सब होता है। खैर अब मैं गई थी तो मुझे वापस भी आना है और अपना घर देखना है। अभी एक महीना सा ऊपर हो गया है मुझे घर छोड़े हुए और पतिदेव जी भी घर पर अकेले हैं। खैर उन्होंने तो मुझे बोला था क्योंकि बच्चों का स्कूल खुलने में अभी तीन चार दिन हैं, ठीक है, तो वो कह रहे थे तीन चार दिन और तुम मम्मी के साथ रह लो। टच वुड टच वुड मुझे इन्होंने एक बार भी फ़ोन करके ये नहीं कहा मेरे पति देव जी ने कि वापस घर आ जाओ, ठीक है। तो यही है बस। सो गाइस अभी मैं आ चुकी हूँ अपने घर। तो ये आप टाइम देख लीजिए कितना हो रहा है, ठीक है, ये देखिए टाइम।
चाय वाय पीनी है क्या?
नहीं तीन बज के चालीस मिनट ठीक है। तीन बज के चालीस मिनट हो रहा है। तो अभी पहुँचे हम घर ठीक है। और मतलब अभी ये मान लो पौने चार हो रहा है पौने चार बजे घर पहुँचे।
थोड़ी देर सो जाओ
अभी सोएँगे आपसे मिलेंगे कल सुबह ठीक है। कि अभी जस्ट आए हैं और नींद पूरी करते हैं क्योंकि सफ़र में नींद हुई नहीं।
उधर खाना ठीक है सर यशु?
और टाइम मैंने आप लोगों को दिखाई दिया है।
हरिद्वार करवाना निकल गया मैं भी एकदम थोड़ा हरिद्वार का बहुत
टाइम ठीक है, तीन इकतालीस हो रहा है।
वहाँ डैडी जी तो अकेले ही रहते होंगे तो।
चलिए अब मिलते हैं बाद में, थोड़ा पतिदेव से बातें करते हैं, फिर सोती हूँ, सुबह आप लोग से मिलती हूँ, ठीक है, चलो।
नहीं नहीं वो मैंने बोला कि अभी क्या है अभी इन्होंने अकेले निकलना स्टार्ट किया अभी यहाँ से जाते टाइम पे भी।